तो बड़ी खबर काबूल ऐर्पोर्ट की बाहर फारिंग हुई जिसमें तीन लोगों की मौत हुई है इस भीच भारत से काबूल जाने वाली स्पेशल फ्लाइट को भी रद कर दिया गया है तीन फ्लाइट थी जिसमें एक को साड़े बारा बजे उड़ान भरना था दो को स्टैंडबाई के लिए रखा गया था लेकिन फिलाल तमाम फ्लाइट को रद्ध कर दिया गया है काबूल एरपोर्ट से आने जाने वाली सारी उड़ाने रद्ध कर दी गई है इस वक्त अफरत अफरी का महाल दिल्ली से काबूल जाने वाली एर इंडिया की उड़ान भी रद्ध कर दी गई है क्योंकि एरपोर्ट की बाहर वहां गोली बारी की खबर और इसमें तीन लोगों की मौत की खबर आ रही है चश्मदीत बता रहे हैं कि खूंससाने शब उन्होंने वहां पर देखे हैं काबूल एरपोर्ट पर इस वक्त अफरत अफरी का महाल बाहर फारिंग तीन लोगों की मौत की खबर वहां से आ रही है दिली से फ्लाइट जानी थी भारतिये लोगों को वहां से लेने के लिए लेकिन फिलाल उस फ्लाइट को रद कर दिया गया 12.15 बज़े का वक्त था जब एरिडिया की फ्लाइट को और भरना था लेकिन उस से पहले ही फ्लाइट रद कर दी गई क्योंकि situation इस वक्त काबूल एरपोर्ट पर ठीक नहीं है वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं हालात कितने तनावपूर्ण है वहाँ पर इसका अंदाज़ा इस बात से लगाई है कि गोली बारी वहाँ पर हुई और तीन लोगों की मौत हो गई चश्मदीदों ने बताया कि खून से साने शब उन्होंने वहाँ पर देखे है काबूल एरपोर्ट के बार फारिंग और जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई इस बीच डरे से में लोग लगतार काबूल छोड़ रहे हैं और साडकों की जो तस्वीरे सामने आ रहे हैं आने जाने वाली हर गाड़ी की चेकिंग हो रही है गउरब सिती बहुत ज़ादा तनापुन और इस बीच जो तयारी भारत की तरफ से की गई थी कि स्पेशल फ्लाइट बेजी जाए वो भी रद्ध हो गई है प्रिटन के अमबसेदर हो अफगानिस्तान खोड़के variance बंद करके या downscale करके जा रहे हैं भारत कम कम से संक्या में है अभी मिश्च चछल रहा है लेकिन अफगानिस्तान की सिति नवजोट इस समय बेहत तनावपूर है इस बीच खबर ये भी आ रही है कि अफगानिस्टान के जो राश्ट्रपती है अश्रफ गनी उनके विमान को ताजिकिस्तान में नहीं उतरने दिया गया तो वो ओमान में है और ओमान के दास्ते अमेरिका जाने का प्रयास कर रहे है बिल्कुल गौरत नसरा बना रहे हैं हमारे साथ इस वक तक का निकाह हमारी सेहोगी जुड़ती है